स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपका अपना चैनल 2 TOY में। दोस्तों आज हम फिर से जाने वाले हैं जंगल खिलौनों की तलाश। अरे तलाश में तो जाने वाले थे, तो सामने क्या दिख गया हमें, ये क्या है? अरे भाई सिर्फ ये नहीं, अरे देखो आसपास कितना सारा खिलौना दिख रहा है हमें। तो चलो फटाफट आप लोगों को दिखा देते हैं आसपास क्या क्या खिलौना है। मुझे तो बहुत कुछ दिख रहा है। ये देखो, पहले ये कलेक्टिंग बाकेट दिखा था हमें जंगल में आते ही। देखो दोस्तों बाकेट के अंदर कितने सारे व्हील्स, वाह। अरे ये क्या है? ये तो एक छोटू सा इंसान लग रहा है। ये शायद किसी जगह पे बैठा हुआ था। देखो बैठने का पोज देखे यहाँ पे है। तो देखो दोस्तों इसके साथ देखो एक सीढ़ी भी है। अरे भाई सीढ़ी है और क्या है, और ये क्या है? ये तो हैंडल है। वाह, आज कलेक्टिंग बाकेट हमें पहले ही मिल चुका है। कलेक्टिंग बाकेट के अंदर बहुत सारे व्हील्स है और आसपास देखो बहुत सारे खिलौने भी है। ये कौन सा खिलौना है? तो चलो फटाफट आप लोगों को दिखा देते हैं। ये तो एक छोटू सा कार है दोस्तों, वो भी रेड कलर में। कितना क्यूट है देखो ये toy. हमें बहुत बढ़िया वाला toy मिला है पहले। तो चलो इसे बाकेट के अंदर रख देते हैं। बाकेट के अंदर रख दिया। और ये देखो और एक छोटू सा toy, अरे कितना क्यूट है ये तो, और भी क्यूट है यार। आज तो क्यूट क्यूट toy मिल रहा है। ब्लू कलर में इतना छोटू सा क्यूट वाला toy कितना बढ़िया लग रहा है दोस्तों, देखो बहुत सुंदर है। तो चलो इसे भी हम बाकेट के अंदर ले लेंगे और देखते हैं। ये देखो ये क्या है? अरे ये तो एक एलिफेंट है। अरे भाई कितना सुंदर एलिफेंट, देखो दोस्तों बहुत बढ़िया लग रहा है। देखो बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो देखो ये एकदम रियल वाला एलिफेंट की तरह ही लग रहा है। तो चलो इसे भी बाकेट के अंदर ले लेंगे। बाकेट के अंदर ले लिया। और ये कौन, अरे भाई एक ही खिलौना मुझे दो दो दिख रहा है। ये कौन सा खिलौना है? अरे ये तो हैंड रिक्शा लग रहा है मुझे। ये देखो लिखा हुआ है रिक्शा, ये हैंड रिक्शा ही है दोस्तों। इसे पैडल करके चलाना पड़ता है। तो देखो ये तो एक रिक्शा है और ऐसा ही सेम खिलौना यहाँ पे भी मुझे दिख रहा था। ये देखो, ये देखो यहाँ पे भी एक सेम खिलौना है। इसका भी हैंडल नहीं है, इसका भी हैंडल नहीं है। क्या बात है, हैंडल के, ओ नो, हमें तो हैंडल बाकेट के अंदर दिखा था। ये देखो बाकेट के अंदर हैंडल है। तो चलो दोस्तों दो रिक्शा मिल गया, ट्विंस रिक्शा, एक ही जैसा देखने में है। तो चलो इसे बाकेट के अंदर फटाफट ले लेते हैं और आगे बढ़ के देखते। ये देखो यहाँ पे भी एक खिलौना है। ये कौन सा खिलौना है देख लो दोस्तों, ये तो एक साइकिल है। वाह, इसका हैंडल भी घूमता है। ये देखो हैंडल घूमता भी, इसमें एक लाइट भी है, हेडलाइट लगा हुआ है इसमें साइकिल में। ये देखो एक सपोर्टिव व्हील भी है। टोटल चार व्हील है साइकिल में। साइकिल का कलर कॉम्बिनेशन देखो कितना सुंदर लग रहा है, येलो एंड ग्रीन कलर में। तो चलो इसे भी बाकेट के अंदर ले लेंगे। बाकेट के अंदर ले लिया और आगे बढ़ते देखते, ये देखो।
ये कौन सा खिलौना है भाई? कितना सुंदर, देखो एरोप्लेन कितना सुंदर लग रहा है। देखो दोस्तों, एकदम रियल प्लेन की तरह ही लग रहा है ना, एकदम रियल प्लेन की तरह ही है। ये देखो, ये पैसेंजर प्लेन है। तो दोस्तों हमें एक वाइट कलर में बहुत बढ़िया कंडीशन में एक एरोप्लेन मिल चुका है। तो चलो इसे भी बाकेट के अंदर ले लेंगे और देखते हैं ये कौन सा खिलौना है। ये देखो, ये कौन सा खिलौना है भाई? ये तो auto rickshaw है, छोटू सा प्यारा सा क्यूट सा auto rickshaw मिल चुका है हमें। आज जो जो खिलौना मिल रहा है दोस्तों सभी अच्छा वाला खिलौना मिल रहा है। पर बाकेट के अंदर हमें बहुत सारे व्हील्स भी मिले थे, इसके मतलब हमें टूटा फूटा खिलौना भी मिलने वाला है। तो चलो आसपास और एक बार देख लेते हैं आसपास और कुछ है क्या नहीं। यहाँ पे तो मुझे और कुछ नहीं दिखाई दे रहा है दोस्तों। तो चलो यहाँ से आगे बढ़ते हैं, बाकेट को यहीं पे छोड़ेंगे और आगे बढ़ेंगे। अरे अरे यार देखो तो आज क्या हो गया, आज कितने सारे खिलौने ये एक साथ। अरे वहां पे भी दिख रहा है, वो देखो वहां पे कुछ दिख रहा है खिलौना टाइप का। और आसपास देखो, आसपास तो खिलौना ही खिलौना, खिलौनों से भरा हुआ है। ये देखो, ये देखो। तो चलो पहले दिखा देते हैं, हमारा पहली नजर में आया था ये वाला toy. ये कौन सा खिलौना है दोस्तों, लिखा हुआ है देखो cng ऑटो। ये cng auto rickshaw है दोस्तों, वो भी इसका एक भी व्हील नहीं है, व्हील के बिना मिला है हमें cng auto rickshaw, green and yellow and black combination में दोस्तों। बाकी कंडीशन सच में बढ़िया है, देखो एकदम रियल auto rickshaw की तरह ही लग रहा है। जस्ट इसका व्हील लगा दूंगा तो एकदम नया हो जाएगा। व्हील शायद बाकेट में मिले, क्योंकि बाकेट के अंदर बहुत सारे व्हील थे पहले से। ये देखो बाकेट के अंदर ले लिया। अब देखते हैं नेक्स्ट कौन सा खिलौना है। नेक्स्ट है ये कौन सा खिलौना भाई, दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये तो ये, ये है ट्रॉली वाला tractor दोस्तों, ये tractor है। ये देखो इसका सामने का इंजन tractor का इंजन है, पीछे तो ट्रॉली लगा हुआ है माल लोड करने के लिए, तो सामान वामान कुछ लोड होता है इसमें। तो ये देखो ये है हमारा ट्रॉली वाला tractor, वो भी बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में, जस्ट इसका आगे का व्हील खोला हुआ है। व्हील मुझे ऐसा वाला व्हील बाकेट के अंदर दिखा था दोस्तों, तो इसका मतलब व्हील बाकेट में ऑलरेडी मौजूद है। तो चलो बढ़िया बात है, हमें एक ट्रॉली वाला tractor मिल चुका है। तो ये देखो इसे बाकेट के अंदर ले लिया। अब देखते हैं आगे और कौन सा ये देखो ये कौन सा खिलौना है, देखो तो ये, अरे यहाँ से टूटा हुआ है, ये तो लगाने में बहुत ही आसानी से लग जाएगा, मुश्किल कुछ नहीं है दोस्तों। मुझे लग रहा था ये मुश्किल होगा, लेकिन मुश्किल नहीं है दोस्तों, ये आसानी से लग गया। ये कौन सा खिलौना है देख लीजिए आप लोग। ये देखो ये तो एक्सक्यूवेटर है। हाँ दोस्तों ये एक्सक्यूवेटर है, ऑरेंज कलर का है, बहुत बढ़िया कंडीशन में, जस्ट इसका आगे का व्हील खुला हुआ है, कंडीशन बहुत बढ़िया। इसका एक सस्पेंशन खुला हुआ था दोस्तों, तो हमने यहीं पे अटैच कर दिया। बाकी कंडीशन बढ़िया है, ऑरेंज कलर का है, बढ़िया है। व्हील देखो और भी बढ़िया है। तो चलो बाकेट में इसे भी ले लेते हैं। ये देखो बाकेट में ले लिया और आगे जाना पड़ेगा। ये देखो जंगल तो घना है बहुत, तो हमें सावधानी से आगे बढ़ना पड़ेगा। यहाँ पे ये कौन सा खिलौना है भाई? यहाँ पे तो ट्रक लिखा हुआ है, तो ये ट्रक ही है दोस्तों। तो हमें एक ट्रक मिल चुका है पहले। देखो ये ट्रक है, पर ये खाली खाली सा है। पीछे का दो सेट व्हील गायब है, टोटल चार व्हील गायब है। ऊपर क्या, ऊपर भी कुछ था दोस्तों, शायद ऊपर में भी कुछ था, पर ऊपर का कुछ खुला हुआ है। तो चलो हमें ओवरऑल बहुत अच्छा वाला नहीं, थोड़ा थोड़ा अच्छा वाला कंडीशन है दोस्तों। कुछ ज़्यादा खास भी नहीं है, कुछ ज़्यादा ख़राब भी नहीं है दोस्तों। जस्ट गुड वाला खिलौना मिला है हमें। तो चलो इसे भी हम बाकेट के अंदर ले लेंगे। ये देखो हमारा बाकेट यहाँ पे है, बाकेट में ले लेंगे। बाकेट को एक काम करते हैं, उठाकर यहीं पे रखेंगे जंगल में। और वो देखो आगे एक खिलौना मुझे दिख रहा है जंगल के अंदर, बहुत घना जंगल में है दोस्तों, हाथ बढ़ाकर निकालना पड़ेगा उसे। तो चलो थोड़ा आगे बढ़ के निकालते हैं। ये देखो, अरे ऐसा वाला ही तो हमें ट्रक अभी अभी मिला था। ये देखो सेम ट्रक, जस्ट इसका बॉडी देखो, पीछे का बॉडी येलो कलर का है, इसका भी येलो है, पर इसका नीचे का बॉडी है ऑरेंज कलर का। दोस्तों ये भी एक ट्रक है। ये कौन सा ट्रक है? ये, अरे यहाँ पे तो पुलिस लिखा हुआ है, शायद ये पुलिस वाला ट्रक है दोस्तों। ये देखो इसका भी पीछे का दो सेट व्हील गायब है। तो चलो दो सेट व्हील गायब हुआ तो क्या हुआ, हमें एक ट्रक तो मिला है, बहुत बढ़िया भी है। तो चलो इसे बाकेट के अंदर ले लेंगे। बाकेट के अंदर ले लिया और बाकेट को उठाकर अब आगे बढ़ते हैं। आसपास एक बार और देख लेते हैं कुछ है क्या नहीं। दोस्तों यहाँ पे तो मुझे और कुछ नहीं दिख रहा। अरे दिख तो रहा है, और क्या, ये देखो दिख गया। ये कौन सा खिलौना है देख लो जरा। अरे इसमें एक चींटी घुस गया। ये तो एक ट्रेन इंजन है दोस्तों, ये एक ट्रेन इंजन है। अरे कितना सुंदर है ट्रेन इंजन, देखो इसका। अरे इसका ऊपर देखो एक चींटी है, चलो चींटी को फेंक दिया। और ये देखो ट्रेन इंजन का कंडीशन बढ़िया है, जस्ट इसका आगे का व्हील खुला हुआ है, ओवरऑल गुड कंडीशन में ही है। इसका बॉडी क्वालिटी सच में बढ़िया है दोस्तों, देखो इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत बढ़िया है। तो चलो बाकेट के अंदर ले लिया इसे भी, और इसे यहीं पे छोड़ेंगे। बाकेट तो हमारा फुल हो गया दोस्तों। और देख लेते हैं आसपास। ये देखो ये तो हमें दिखा था, ये कौन सा अरे सिर्फ ये नहीं, अरे वो देखो टोटल तीन खिलौना दिख रहा है अभी अभी। देखो ये कौन सा खिलौना है भाई, ये तो टैक्सी है।
अरे दोस्तों टैक्सी मिल चुका है हमें, वो भी बढ़िया कंडीशन में है। इसका एक भी व्हील खुला नहीं है, कुछ और खुला हुआ है क्या? नहीं दोस्तों इसका और कुछ खुला नहीं है। ये तो attachment सब कुछ इसमें टोटल ऑलरेडी attachment किया हुआ है। देखो ये टैक्सी है, ये देखो यहाँ पे लिखा भी हुआ है टैक्सी। तो चलो दोस्तों हमें एक टैक्सी मिल चुका है येलो कलर में। और ये कौन सा, इसे यहाँ पे छोड़ते हैं। ये देखो ये कौन सा खिलौना है भाई, ये कौन सा खिलौना है देख लो दोस्तों। ये तो oil tanker है, ये देखो oil tanker लिखा हुआ है। दोस्तों हमें एक टैंकर मिल चुका है, oil tanker ट्रक। यहाँ पे ट्रक भी है नीचे लिखा हुआ। शायद जो ट्रक मिला था हमें दोस्तों वो इसी का ही पार्ट है। वो ये मिलकर oil tanker ट्रक होने वाला है दोस्तों। देखो बहुत बढ़िया बात है। तो चलो इसे यहीं पे रखते हैं और ये देखते हैं ये कौन सा खिलौना है। ये यार यहाँ पे तो पुलिस लिखा, पुलिस ट्रक। अच्छा वो पुलिस ट्रक का ही पार्ट है दोस्तों। वो ट्रक भी हमें मिला था, वो देखो इसका पार्ट, देखो इसका पार्ट है। तो चलो हमें तो आज बहुत सारे खिलौने मिल चुके हैं ऑलरेडी। तो चलो दोस्तों उठाते हैं फटाफट और घर की तरफ निकालते हैं। ये देखो बाकेट में ले लिया। बाकेट देखो बिल्कुल फुल। बाकेट कहाँ पे है देख लो दोस्तों, जंगल में ही रखा हुआ है। तो देखो आज तो बहुत सारे खिलौने हमें मिल चुका है। अब इसे हमें attachment करना होगा, आप लोगों को दिखाना होगा। तो attachment सीखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एक लाइक करें और हमारे साथ जुड़े रहे। तो चलो मिलते हैं घर जाके, तब तक के लिए बाय दोस्तों, बाय बाय। तो देखो दोस्तों हम घर भी पहुंच गए। आज तो हमें बहुत सारे खिलौने मिले थे, वो भी बढ़िया खिलौना भी मिला था, कुछ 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 टूटा फूटा सा था। तो चलो हम फटाफट attachment करते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं। तो बाकेट के अंदर से पहले निकाल लेते हैं। ये है ट्रेन इंजन, ये है oil tanker, ये है हमारा टैक्सी। अरे ये कौन आ गया, ये भी तो हमारा टैक्सी है। नहीं ये हमारा बॉडीगार्ड है, देखो वो कुछ दिख रहा है। तो चलो उसे देखने देते हैं हम फटाफट और बाकी सारे खिलौने निकाल लेते हैं। ये पुलिस वाला ट्रक है दोस्तों। और ये कौन सा ट्रक है, ये सिर्फ ट्रक तो लिखा हुआ था पर मुझे देखकर लग रहा था ये oil tanker ट्रक है दोस्तों। तो चलो इसे भी बाहर निकाल लेते हैं। ये कौन सा है, पुलिस ट्रक। पुलिस ट्रक का टूटा हुआ पार्ट है दोस्तों। ये देखो ये कौन सा खिलौना है, ये तो है एक्सक्यूवेटर। एक्सक्यूवेटर को हमने बाहर निकाल लिया। ये कौन सा खिलौना है, ये है auto rickshaw. ये कौन सा खिलौना है, ये है ट्रॉली वाला tractor. और, और क्या है, ये देखो ये है हमारा छोटू सा मिनी auto rickshaw, इसे भी बाहर निकाल लेते हैं। ये देखो ये कौन सा खिलौना है, ये तो है हमारा हैंड रिक्शा, जो कि हमें दो मिला था एक साथ, एक ही कलर का, सेम टू सेम। देखो दोस्तों एकदम सेम टू सेम है, इसे भी बाहर निकाल लिया। ये देखो ये क्या मिला है, ये मिला है हमें साइकिल।
ये देखो ये क्या मिला है, ये हमें मिला है एरोप्लेन पैसेंजर वाला। और ये देखो छोटू सा प्यारा सा रेड कलर का कार। और ये देखो ये तो और भी छोटू सा प्यारा सा नीला कलर का कार। ये देखो कितना सुंदर लग रहा है दोस्तों। और ये देखो ये है हमारा एलिफेंट। एलिफेंट को भी बाहर निकाल लिया। और कुछ है? और कुछ नहीं है दोस्तों। चलो बाकेट को यहीं पे रखते हैं। ये देखो बाकेट को ऐसे रख दिया कि देखने में आसानी हो, निकालने में भी आसानी हो। और वो देखो वो क्या देख रहा है क्या जाने। तो चलो हम फटाफट शुरू करते हैं दोस्तों। तो पहले हम अटैचमेंट करेंगे हमारा ट्रॉली वाला tractor को। तो ट्रॉली वाला tractor का प्रॉब्लम क्या था दोस्तों? ट्रॉली वाला tractor का प्रॉब्लम था आगे का व्हील खुला हुआ था। तो इसका व्हील तो मुझे यहाँ पे एक दिख गया, ये देखो एक, और शायद ये है। हाँ दोस्तों देखो हमें इसका व्हील मिल गया। तो चलो टाइम नहीं गवाते हुए फटाफट attachment कर देते हैं। ये देखो यहाँ से यहाँ पे होल था, इसमें डाल दिया इस रॉड को, डाल के दूसरे साइड से निकालना है हमें। ये देखो दूसरी साइड से भी निकल गया। अब क्या करना है हमें, ये व्हील को इस रॉड में attachment कर देना है दोस्तों। ये देखो अटैच हो गया दोस्तों, एक कंप्लीट हुआ। ये हमारा मिनी tractor, सॉरी दोस्तों, ये हमारा ट्रॉली वाला tractor कंप्लीट हो गया, तो इसे साइड में रख दिया। अब आते हैं हमारा auto rickshaw की बारी। auto rickshaw का प्रॉब्लम था दोस्तों, इसका तीनों व्हील गायब था। तो हमारे आसानी के लिए इसका नीचा वाला पार्ट हमने ऊपर उठा लिया। तो देखो दोस्तों इसका व्हील हमें ढूंढना होगा। व्हील तो ये देखो तीनों व्हील एक साथ ही है। यही है auto rickshaw का व्हील दोस्तों। ये देखो ये है आगे वाला व्हील। ये देखो दो छेद दिया हुआ है, जस्ट इसमें डालो। ये देखो इसको खींचना है और डाल देना है। देखो दोस्तों डालने से ही ये देखो अटैच हो गया, ये कंप्लीट है। अब देखो ये इसका पीछे का व्हील है, अब इसे attachment करना है हमें। ये देखो पीछे एक व्हील डाल दिया और ये देखो दूसरी साइड में भी और एक व्हील डाल दिया। देखो ये कंप्लीट है दोस्तों, ये कंप्लीट हो गया तो इसे भी हम साइड में रख देंगे, साइड में रख दिया। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट attachment जो कि है हमारा एक्सक्यूवेटर। एक्सक्यूवेटर का भी प्रॉब्लम सेम ही था दोस्तों, आगे का व्हील खुला हुआ था। ये देखो इसका व्हील मुझे दिख रहा है, ये एक व्हील है और ये देखो एक व्हील है। तो चलो इस छेद में डालो एक व्हील को, ये देखो डाल दिया। दूसरी साइड से भी निकल गया, ये देखो निकल गया। ये देखो और एक व्हील इस रॉड में जस्ट डालना है हमें। ये देखो डाल दिया। ये हमारा एक्सक्यूवेटर भी कंप्लीट हो गया। तो कंप्लीट हो गया तो ज़्यादा नहीं समय गवाएंगे दोस्तों, यहाँ पे रख देंगे एक्सक्यूवेटर को। तीन खिलौना हमारा कंप्लीट हो गया। अब आते हैं हमारा चौथा attachment की तरफ, जो कि है हमारा train engine attachment. Train engine का प्रॉब्लम था दोस्तों, आगे का व्हील खुला हुआ था। व्हील कहाँ पे गया, ये देखो ऐसा वाला व्हील तो यहाँ पे दिख रहा है ऑलरेडी। ये देखो निकाल भी लिया। ये देखो इसमें भी छेद है, छेद में जस्ट व्हील को डालो, रॉड को दूसरी साइड से भी निकालो, निकाल के ये देखो दूसरा वाला व्हील है और ये देखो इस रॉड को इस व्हील से अटैच कर दो। ये देखो हो गया, attachment कंप्लीट है दोस्तों। चलो इसे भी साइड में रख देते हैं। ये देखो इसे भी साइड में रख दिया। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट attachment जो कि है हमारा ये city police truck. City police truck का प्रॉब्लम क्या था दोस्तों, यह अरे अरे देखो दोस्तों, यहाँ पे मुझे एक आदमी दिखा था। ये देखो बाकेट के अंदर एक आदमी था ना, ये देखो ये इस सीट का मालिक है दोस्तों। ये देखो ये सीट का ही मालिक है। ये देखो बैठा दिया, देखो चिपक गया दोस्तों। तो देखो हमने ये attachment कर दिया। ये ये पार्ट ये सिटी पुलिस ट्रक का पार्ट था। देखो दोस्तों ये देखो सिटी पुलिस ट्रक लिखा हुआ है, स्पीड किंग भी लिखा हुआ है। ये पार्ट इसके ऊपर जाएगा, ये देखो इसके ऊपर जाएगा और ये देखो हल्के हाथों से जस्ट प्रेस करो, ये लॉक होता जाएगा, चारों साइड से लॉक हो जाएगा। ये देखो लॉक हो गया दोस्तों। ये देखो बाकेट के बाकेट की नहीं दोस्तों, ये इसका चेम्बर है, इसमें डाल देते हैं। ये देखो डाल दिया, ये कंप्लीट है दोस्तों। अब इसे पूरा कंप्लीट करने के लिए हमें इसका व्हील attachment करना होगा। इसका व्हील कहाँ गया है देखो, ये देखो इसका दो व्हील है। इस व्हील को हमें क्या करना होगा दोस्तों, ऐसे घुमाना है। पहले एक व्हील को बैठाओ, ये देखो एक व्हील को बैठाओ, बैठा के हल्के हाथों से प्रेस कर दो। ये देखो ये कंप्लीट हो गया है, घूम घूम भी रहा है। ये देखो दूसरा वाला व्हील को भी सेम तरीके से ही attachment करना है दोस्तों। ये देखो सेम तरीके से attachment कर दिया, ये भी कंप्लीट हो गया। देखो हमारा सिटी पुलिस ट्रक कंप्लीट। वाह, इसका व्हील का साउंड तो बहुत बढ़िया है दोस्तों। तो चलो इसे भी हम इसके जगह में रख देते हैं। Attachment कंप्लीट होने के बाद सभी toy को हम हमारा राइट साइड में रखते हैं। ये देखो रख दिया। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट attachment जो कि है हमारा oil tanker truck. Oil tanker truck का क्या प्रॉब्लम था दोस्तों, oil tanker ट्रक का सेम ही प्रॉब्लम था, उसका टैंक खुला हुआ था। ये देखो टैंक खुला हुआ था, ये पीछे वाला पार्ट है टैंक का, ये आगे वाला पार्ट होगा दोस्तों। ये देखो यहाँ पे बैठाते हैं, ये देखो चार ग्रुप दिया हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे भी चार लॉक है। ये देखो लॉक, तो इस लॉक को इस ग्रुप में डालो, डाल के हल्के हाथों से प्रेस कर दो, कंप्लीट हो जाएगा। ये देखो कंप्लीट हो गया, बहुत आसानी है। तो चलो, और एक सीढ़ी था, सीढ़ी देख के मुझे कुछ याद आया था दोस्तों। मैंने जो भी oil tanker दिखा हुआ हूँ ना, उसमें कोई ना कोई सीढ़ी होता ही है, तो इसमें कोई सीढ़ी नहीं दिख रहा था। तो ये सीढ़ी जब मुझे दिखा था और ये जो छेद दिखा था, इसे देखकर मुझे पता चल गया था ये सीढ़ी oil tanker का ही है। ये देखो अटैच हो गया, अटैच हो गया। तो इसे भी हम घुमा लेते हैं। इसका व्हील अब हमें attachment करना है। व्हील attachment करने के लिए दोस्तों दोनों व्हील को एक साथ निकालते हैं। ये देखो व्हील चेम्बर में बैठा हो, बैठा दिया। अब क्या करना है दोस्तों, एक बारी में अटैच हो जाएगा। दोनों को एक साथ उंगली में बैठा, सॉरी उंगली से प्रेस कर दो, ये अटैच हो जाएगा दोस्तों। ये देखो उंगली से प्रेस करते ही अटैच हो गया। ये देखो कैसे घूम रहा है, ये भी घूमेगा। तो दोस्तों ये देखो, अरे इसका भी व्हील का साउंड बहुत बढ़िया है दोस्तों। तो चलो इसे भी हम साइड में रख देते हैं। ये देखो साइड में रख दिया। देखो हमारा टोटल सिक्स खिलौना कंप्लीट हो गया attachment. अब हमें attachment करना है दो हैंडल, जो कि हैंडल है ये हैंड रिक्शा का। तो हैंड रिक्शा का हैंडल दोनों का सेम प्रोसेस है। इस छेद में जस्ट हैंडल को डालो, ये देखो छेद में जस्ट हैंडल को डाल दो, ये डाल, ये देखो डाल दिया, एक हैंडल डाल दिया। और ये देखो दूसरा वाला हैंडल है, इसे भी डाल देते हैं। ये देखो दोनों एक साथ कंप्लीट हो गया दोस्तों, ये बिल्कुल रेडी है अब चलने के लिए। तो चलो इसे भी हम यहीं पे रखेंगे, दोनों को एक साथ देखने में बहुत मज़ा आता है। देखो दोस्तों टोटल हमारा आठ खिलौना अटैचमेंट कंप्लीट है। और यहाँ पे जो बाकी सारे खिलौने हैं उसमें कोई खराबी या टूटा फूटा कुछ नहीं है दोस्तों, ये बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में है दोस्तों। तो चलो एक बार दिखा देता हूँ यहाँ पे कौन सा कौन सा खिलौना है। यहाँ पे है हमारा साइकिल जो कि yellow and green colour combination में है, बहुत बढ़िया कंडीशन में है, इसे भी हम यहीं पे रखेंगे। और ये देखो ये है एरोप्लेन, ये पैसेंजर वाला एरोप्लेन है। तो चलो एक काम करते हैं यहीं पे ही रखते हैं। ये देखो यहाँ पे साइकिल रख दिया, यहाँ पे पैसेंजर प्लेन भी रख दिया। और ये देखो टैक्सी, देखो दोस्तों टैक्सी भी बहुत बढ़िया कंडीशन में, इसका कलर बहुत ग्लॉसी कलर है दोस्तों। तो चलो यहाँ पे रख देते हैं। और ये देखो छोटू सा रेड कलर का कार है, इसे यहाँ पे रखेंगे। और ये देखो ये छोटू सा नीला वाला कार है, इसे भी यहाँ पे रखेंगे। और ये देखो ये है mini auto rickshaw, mini auto rickshaw को auto rickshaw के पास पहुंचा देंगे। ये देखो इसके ऊपर बहुत बढ़िया लग रहा है दोस्तों। और ये देखो लास्ट है हमारा खिलौना जो कि है एलिफेंट। एलिफेंट को कहाँ पे रखूं? एलिफेंट यहाँ पे रखते हैं दोस्तों, जो कि देखने में बहुत बढ़िया लगेगा। ये देखो बहुत बढ़िया लग रहा है दोस्तों, एक साथ सभी खिलौना कितना बढ़िया लग रहा है। तो आज तो बहुत मज़ा आया खिलौना ढूंढने में, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को भी मज़ा आया। अगर मज़ा आए प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दो और चैनल में नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना दोस्तों। मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय बाय।